बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Nmdcat physics second year portion chapter number 11 electrostatic lecture number 1 charge. इस लेक्चर में हम क्या क्या पढ़ेंगे तो मैंने यहाँ पर लिखा है units, relations, dimension of charge, basic points of charge and properties of charge. तो चलते हैं नंबर फर्स्ट की तरफ। What is charge? Charge किसे कहते हैं? तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि अच्छा यहाँ पे तो चार्ज ही नहीं है, तो चलो ये पेज मैं वापस से यहाँ पे रखता हूँ और चार्ज यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ कि what is mean by charge. तो देखिए यहाँ पे मैं डिफिनीशन लिख रहा हूँ जो लास्ट ईयर nmdcat 2021 में भी आया था। The intrinsic property of a material, intrinsic property of a material which attract or repel the other material is called charge. Charge हम क्यों पढ़ते हैं? Because electrostatic का definition क्या है? The study of charge and their properties in state of rest is known as electrostatic. तो इसमें चार्ज पे एक क्वेश्चन बनता है कि चार्ज किसे कहते हैं, तो इस वजह से मैं यहाँ पे पहले चार्ज को डिफाइन करना चाहता हूँ। The intrinsic property of any material. अब इंट्रिंसिक का मतलब क्या है? इंट्रिंसिक का मतलब है internal, internal property of any material which attract or repel the other materials is called charge. ये nmdcat 2021 में आया था, ठीक है। इसके बाद आप लोग इस तरह भी लिख सकते हो कि the intrinsic, the what? Intrinsic property of a material which experience or influence electric field or magnetic field या or both of them is called charge. Charge वो प्रॉपर्टी है मटेरियल का कि वो इलेक्ट्रिक फील्ड को इन्फ्लुएंस करे या मैग्नेटिक फील्ड को या दोनों को इन्फ्लुएंस करे, इसको हम कहते हैं चार्ज। देखो मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस होता है due to motion of charge, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है due to motion of charge. इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि the intrinsic property of a material या of an any material which experience or influence of what electric field or magnetic field or both of them is known as charge. इसको हम क्या कहते हैं? चार्ज कहते हैं। नाउ अब चार्ज हम किस चीज़ पे डिनोट करते हैं? हमने तो चार्ज जान लिया कि चार्ज कैसे कहते हैं। अब चार्ज का सिंबल क्या है कि हम इसको जल्दी से पहचानें कि हाँ इट इज़ अ चार्ज। आप लोग जानते हैं कि ई से या स्मॉल क्यू से या कैपिटल क्यू से ये हम जानते हैं, स्मॉल ई, स्मॉल क्यू या कैपिटल क्यू। अब यहाँ पे ये स्मॉल ई क्या शो कर रहा है? एलिमेंट्री चार्ज शो करता है। क्या शो करता है? एलिमेंट्री चार्ज शो करता है। अब एलिमेंट्री चार्ज किसे कहते हैं? What is mean by elementary charge? The charge which is easily trans-, transfer from one body to another body is called elementary charge. Charge तो हमने जान लिया, अब इसका सिंबल है E, small E, small Q या कैपिटल क्यू, ठीक है। तो स्मॉल ई क्या है? अक्सर लोग कहते हैं it is an electron, but no, it is elementary charge. Elementary charge क्या है? वो चार्ज जो इजीली ट्रांसफर होता है from one body to another body. हाँ, वो हम बाद में कहते हैं कि एलिमेंट्री चार्ज इज इलेक्ट्रॉन।
एलिमेंट्री चार्ज क्या है? ये इलेक्ट्रॉन है। क्यों इलेक्ट्रॉन है? बिकॉज ये इजीली ट्रांसफर होता है एक बॉडी से दूसरी बॉडी में। क्लियर हो गई बात? Now magnitude of elementary charge क्या है? Point to be noted for MCQ. Magnitude of E ये है 1.6 मल्टीप्लाई बाय 10 पावर माइनस 19 कूलम। ये किसने कैलकुलेट किया था? Calculated by, calculated by Franklin. Franklin ने इसको कैलकुलेट किया था। फ्रैंकलिन एक साइंटिस्ट का नाम है, ठीक है, इसने ये कैलकुलेट किया था, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है। अब यहाँ पे देखें, ये हम लिख सकते हैं इस तरह, एक तो आ गया कि 1.6 मल्टीप्लाई बाय 10 पावर माइनस 19 कूलम। ये इस तरह भी हम लिख सकते हैं कि 1.6 मल्टीप्लाई बाय 10 पावर माइनस 1 मल्टीप्लाई बाय 10 पावर माइनस 18 कूलम, ठीक है। मतलब इसको हम लिख सकते हैं 0.16, 0.16 लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते। अब ये किस तरह के, देखो ये पॉइंट मैंने यहाँ पर शिफ्ट किया तो क्या आ गया, मल्टीप्लाई बाय 10 पावर 1 आ गया, और एक ये है तो 10 पावर माइनस 1 मल्टीप्लाई बाय 10 पावर माइनस 18। इसमें मेरा क्या, अ, गरज है वो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आ गया 0.16, ये तो ख़त्म हो गया, 1 आ गया, लेकिन 10 पावर माइनस 18 कूलम को मैं लिख सकता हूँ 0.16 मल्टीप्लाई बाय एटो कूलम। मतलब ये चीज़ बराबर हो गया किस चीज़ के, ए टू, एट, एट, एटो कूलम के बराबर हो गया। एटो कूलम क्या है, एटो प्रीफिक्स है बेटा, ये बराबर है किस चीज़ के, 10 पावर माइनस 18 कूलम के बराबर है। किस चीज़ के बराबर है, 10 पावर माइनस 18 कूलम के बराबर है। क्लियर हो गई बात? तो ये भी एमसीक्यू में आ सकता है, ठीक है। एक तो ये हो गया, ये भी एमसीक्यू में आ सकता है और ये भी एमसीक्यूज में आ सकता है। क्लियर हो गई बात? नाउ यहाँ पे अब इसकी यूनिट क्या है, यूनिट की तरफ आ जाइए। तो यूनिट ऑफ चार्ज नंबर फर्स्ट मैंने लिखा हुआ है, द स्टैंडर्ड यूनिट या ऐसा unit of charge is coulomb which is represented by capital C.
कूलम्स हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल सी से। Coulomb is the SI unit of charge. Base unit क्या है हमें पता है, क्यू बराबर है आई मल्टीप्लाई बाई टी। कहाँ से पता है? क्योंकि I is equal to Q divided by T. So cross multiplication करें, क्यू आ जाएगा आई मल्टीप्लाई बाई टी। तो आई का यूनिट क्या है? एम्पेयर, और टी का यूनिट क्या है? वो है second. So ampere second is the unit of charge. अगर सेकंड की जगह में आवर लगाऊं तो कोई फर्क नहीं पड़ता, because hour is also the unit of time. अगर इसके जगह में लिखूं कि एम्पेयर इंटू मिनट तो ये भी करेक्ट है, because minute is the unit of time. Clear होगी बात? हमने तो इस चीज़ पे रट्टा लगाया है कि, आ, एम्पेयर है, आ, वो तो सही है, सेकंड है तो सेकंड ही रहेगा, नहीं, ये आवर भी आ सकता है, ये मिनट भी आ सकता है। तो ampere second is the unit of charge. क्या अपने साथ MCQ, ampere hour is the unit of charge, ampere minute is the unit of charge. Clear हो गई बात? Now CGS unit क्या है? Electrostatic unit, ESU, Franklin या स्टेट कूलम। ठीक है, ईएसयू या फ्रैंकलिन या stat coulomb, these are the CGS unit of charge. और ये बताता चलूं कि वन कूलम में कितने ईएसयू है? Point to be noted for MCQ, three multiply by ten power nine ESU, या हम कहते हैं वन कूलम बराबर है three multiply by ten power nine Franklin के बराबर है। किस चीज़ के बराबर है? फ्रैंकलिन ने। या three multiply by ten power nine stat coulomb के बराबर है। किस चीज़ के बराबर है? स्टेट कूलम के। तो ये एक एमसीक्यू में आ सकता है, तो लिखिए अपने साथ, हम हर एक एंगल से हर एक पॉइंट को क्लियर करेंगे इंशाल्लाह। अब डायमेंशन क्या है? डायमेंशन हम हमेशा के लिए बेस यूनिट से निकालते हैं। ठीक है, ampere second is the base unit of charge. तो एम्पेयर मैंने अपने जगह पे रख दिया और टाइम, अ, सेकंड की जगह मैंने रख दिया, ठीक। या M naught N naught T power one A power one आ सकता है एमसीक्यू में कि the dimension of, गौर से सुने एमसीक्यूज को देखें, the dimension of mass in charge is option A zero, option B one, option C minus one, option D plus one. Mass का डायमेंशन क्या होगा चार्ज में? तो चार्ज में मास का कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है, कोई डायमेंशन नहीं है, तो लिहाजा हम टिक करेंगे ऑप्शन नंबर ए को टिक करेंगे। So the dimension of mass in charge is zero, क्योंकि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमने पढ़ा है the power positive और negative of base physical quantity is known as dimension. तो यहाँ पे पावर पे क्या है, जीरो लिखा हुआ है, इस वजह से मैंने यहाँ पर क्या लिखा, जीरो लिख दिया। क्लियर होगी बात। नाउ ये आ गया इसका डायमेंशन। अब डिफरेंट रिलेशन पढ़ते हैं, मतलब चार्ज को हम कंपेयर करते हैं और फिजिकल क्वांटिटीज के साथ। यूनिट्स क्लियर हो गई, ठीक है। रिलेशन जो है वो अब हम पढ़ेंगे। ये कूलम्स लॉ में हम पढ़ते हैं K Q one Q two divide by R square. अगर मैं कहूँ के वन क्यू टू बराबर है क्योंकि, तो K Q square divide by R square के बराबर हो सकता है, ठीक है। या हम इससे लिख सकते हैं कि क्यू स्क्वायर ये बराबर है F R square divide by K, ठीक है। या ये इस तरह भी आ सकता है, अगर हम सिर्फ क्यू का वैल्यू निकालें तो क्यू का वैल्यू क्या, क्या होगा, R into under root F divided by K. मतलब ये आपको क्या देता है, कूलम देता है। क्या, K is equal to R into under root F divided by K. जब मैं क्यू लिखता हूं तो ये बराबर होगा किस चीज के, कूलम के बराबर होगा। किस चीज के बराबर होगा, कूलम के बराबर होगा। Now number two यहां पर देखिए, ये इंपॉर्टेंट है, E is equal to F divide by Q. ये हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह, नेक्स्ट टॉपिक है, ठीक है। E is equal to F by Q, electric field intensity. यहां से अगर हम चार्ज का वैल्यू निकालें तो ये क्या होगा, E multiply by F, E multiply by F होगा, ठीक है ना। तो यहां पे अगर एमसीक्यू आ जाए कि the product of, गौर से सुने, the product of electric field intensity या electric intensity and force, electric intensity and force gives तो ये यूनिट ऑफ चार्ज भी देता है, डायमेंशन ऑफ चार्ज भी देता है, बेस यूनिट ऑफ चार्ज देगा, सीजीएस यूनिट ऑफ चार्ज देगा, एफपीएस यूनिट ऑफ चार्ज देगा, डायमेंशन ऑफ चार्ज देगा। Product of electric intensity and force, लिखो अपने साथ ये एमसीक्यू नोट करो, ठीक है ना। The product of, of electric field intensity and force gives the dimension of charge. दूसरा क्या होगा? The unit of charge. तीसरा क्या होगा? बेस यूनिट ऑफ चार्ज। चौथा क्या होगा? Product of current and time. ये भी आ सकता है ना, क्योंकि क्यू हमें पता है कि किस चीज़ के बराबर है, आई मल्टीप्लाई बाई टी। तो मतलब ये हुआ कि product of electric field intensity and force gives us ये आई मल्टीप्लाई बाई टी भी देता है, क्योंकि ये किस चीज़ के बराबर है, ये क्यू के बराबर है। ये कूलम देता है, ये एम्पेयर सेकंड देता है, ठीक है ना, ये ई एस यू देता है, ये फ्रैंकलिन देता है, ये स्टेट कूलम देता है। तो बेटा ये पॉइंट अपने साथ एमसीक्यूज में नोट करें, ठीक है। चैप्टर के एंड में या टॉपिक के बाद मैं इंशाल्लाह इस पे एमसीक्यूज भी डिस्कस करूंगा। क्लियर होगी बात? लेकिन जो जो एमसीक्यू में बोलता जा रहा हूँ ये अपने साथ कॉपियों में नोट करें। Number three, V is equal to W by Q, ये क्या है? It is electric potential. जब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है तो इससे क्यू का वैल्यू क्या होगा, गौर से सुनना है, ठीक है। ये होगा work multiply by V, sorry work divided by V. तो इससे एमसीक्यू आ सकता है कि work done to electric potential, work done to electric potential gives क्या देता है हमें, तो हमें ये देता है क्या, यही चार्ज देता है, यही आई मल्टीप्लाई बाय टी देता है, यही कूलम देता है। क्लियर होगी बात? नाउ यहाँ पे देखें इलेक्ट्रिक फ्लक्स में देखें, ठीक है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स ये गाउस लॉ में हम पढ़ते हैं कि total electric flux is equal to total charge enclose divided by epsilon naught. तो यहाँ पे अगर हम कहें कि Q is equal to electric flux multiply by epsilon naught, तो इससे एमसीक्यूज किस तरह आ सकता है, इस तरह आ सकता है कि, अ, product of, product of electric flux and permittivity Electric flux and permittivity gives, for example, dimension of, तो ये क्या देगा? चार्ज देगा। ये क्या देगा? I multiply by T देगा। ये क्या देगा? ई एस यू देगा। ये क्या देगा? फ्रैंकलिन देगा। क्लियर होगी बात? तो ये नोट करना है अपने साथ। Now similarly यहां पर भी देखें चार्ज का वैल्यू क्या होगा? ये sigma multiply by A. What is sigma? Charge density, charge density. और ए क्या है? ये आर है। तो product of charge density and area gives the unit of charge, unit dimension of charge gives the I multiply by T. Similarly यहाँ पे capacitance C is equal to Q by V, तो यहाँ पे चार्ज क्या देता है? C into V. Product of, product of capacitance and voltage या electric potential gives what? Gives the unit of charge, dimension of charge, base unit of charge, etc., etc. Clear होगी बात? नंबर सेवन, नंबर सेवन पे आ जाइए। तो नंबर सेवन पे क्या है? P is equal to Q into D. ये क्या है? इलेक्ट्रिक डाइपोल, चैप्टर नंबर वन में आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है, लास्ट टॉपिक है बिल्कुल इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन में। तो यहां से Q का वैल्यू आ जाएगा P divided by D. The electric polarization to the distance between plates gives you charge, gives you unit of charge. Electric polarize या electric dipole, electric dipole to distance between, distance between plates of capacitor gives क्या देता है? I multiply by T देता है। क्या देता है? कूलम देता है। क्या देता है? फ्रैंकलिन देता है। क्या देता है? ई एस यू देता है। क्लियर होगी बात? यूनिट ऑफ करंट से वैल्यू निकालें तो Q is equal to I multiply by T, जो हम बार बार पढ़ते हैं। यहाँ पे देते तो लिख सकते हैं V is equal to I R, तो I की जगह पुट कर सकते Q by T, मतलब इस तरह ही देखो V is equal to Q R divided by T, या लिख सकते हो कि Q is equal to V multiply by T divided by R, dimension of charge देता है। E is equal to W by Q, E M F, ईएमएफ और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हमने पढ़ा है। So EMF multiply by Q, Q is equal to W divided by EMF. Work done per EMF gives you the unit of charge, gives you the dimension of charge. Similarly, chapter number 3 में आप लोग पढ़ेंगे, ठीक है, क्या है, Q is equal, F is equal to QVB. So Q बराबर है F divided by VB के बराबर है। So force to this, uh, product of potential and magnetic induction gives the what? Unit of charge, ठीक है, आ, इसके अलावा डायमेंशन ऑफ चार्ज, इसके अलावा I multiply by T के, एटसेट्रा एटसेट्रा। इसी तरह साइक्लोट्रॉन फ्रिक्वेंसी से अगर हम निकालें तो Q is equal to 2 pi m into F gives you the unit of charge, ठीक है। Motion of charge particle in uniform magnetic field, mv divided by r is equal to QB, तो इससे Q आ जाएगा क्या, mv divided by B into R, ठीक है। तो ये मैंने 13 फिजिकल क्वांटिटीज जो है इसके साथ क्या किया है, कंपेयर किया है। देखो बेटा, अगर आपने कंपैरिजन नहीं किया तो आपका ये रट्टा जो है ये हमेशा के लिए रट्टा ही रहेगा। तो कंपैरिजन सीखो। कंपैरिजन सीखने का मतलब मकसद ये है कि आप लोगों को ये फिजिकल क्वांटिटी याद हो जाए। एक फिजिकल क्वांटिटी के साथ आप लोग बेशुमार फिजिकल क्वांटिटी याद कर सकते हो, ठीक है। आपने यहाँ पर देख लिया कि 13 फिजिकल क्वांटिटीज मैंने यहाँ पे कंपैरिजन किया चार्ज के साथ, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, 13 फिजिकल क्वांटिटी मुझे याद हुआ। फिर जब यहाँ तक हम पहुँचे, फिर यहाँ पे हम डिफरेंट, अ, क्या पढ़ेंगे, रिलेशंस वगैरह पढ़ेंगे। तो ये है relations of charge with different physical quantity. Now इसके बाद है प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज। तो प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज क्या है? नंबर 1 प्रॉपर्टी है nature of charge. Charge is a scalar quantity. अगर आपसे कोई पूछे why it is a scalar quantity, तो रीजन यहाँ पे बताएँ, because it does not obey vector law of addition. It does not obey vector law of addition. Vector law of addition obey नहीं कर पा रहा, इस वजह से हम कहते हैं charge is a scalar quantity. Charge एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। कंजर्वेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज या कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, कंजर्वेशन हम किसे कहते हैं? कंजर्व्ड, यूनिफॉर्म, एब्सोल्यूट, कांस्टेंट। तो क्या होगा? The total Charge of an isolated system always remain conserved. मतलब क्या है, अगर हम मैथमेटिकली लिखें so Q net is equal to Q plus and Q minus. देखते हैं किस तरह होता है। तो मैंने यहाँ पे दो आ, सर्कल ड्रा किए, एक को मैंने नाम दिया है ए और दूसरे को मैंने नाम दिया है बी। ए जो है यहाँ पे for example plus twenty five charge है पॉजिटिव और minus twenty five negative charge है, तो इक्वल क्या है ज़ीरो। इसी तरह यहाँ पर भी प्लस ट्वेंटी फाइव और minus twenty five equal to zero, दोनों न्यूट्रल्स हैं। यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज की समझ भी आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन चले गए, यहाँ पे एक दो, यहाँ पे क्या आ गया plus twenty five minus twenty three is equal to plus two. यहाँ पे क्या होगा plus twenty five minus twenty seven minus two, तो यहाँ पे आएगा माइनस टू चार्ज और यहाँ पे आ जाएगा प्लस टू चार्ज आएगा। जब हम टोटल चार्ज मालूम करें, नेट चार्ज मालूम करें, तो नेट चार्ज में कोई फर्क नहीं आया है। क्यू प्लस कितना है प्लस टू, क्यू माइनस कितना है plus into minus two, so plus two and minus two is equal to zero. इसमें कुछ फर्क नहीं आया, क्यू नेट वही के वही है, ठीक है। तो ये पॉजिटिव चार्ज बन गया और ये नेगेटिव चार्ज बन गया। तो हम कहते हैं कि पॉजिटिव चार्ज कौन सा है, असल में हम इसको कंजर्वेशन ऑफ चार्ज के बाद डिस्कस करते हैं कि conservation of sorry negative charge और पॉजिटिव चार्ज हम किसे कहते हैं। Excess of excess of protons is called positive charge. यहां पे हम कहते हैं excess of electrons is called charge. यहां पे deficiency of deficiency of an electron is called positive charge. यहां पर क्या है deficiency of proton, deficiency of positive charge, ठीक है। यहां पे हम कहते हैं पॉजिटिव चार्ज, यहां पे negative charge. Excess of proton is called positive, excess of electron negative, deficiency of an electron. यहां पे पॉजिटिव चार्ज यह हमेशा के लिए डोनर होगा और नेगेटिव चार्ज हमेशा के लिए क्या होगा, एक्सेप्टर होगा। क्लियर हो गई बात ना? तो क्यू नेट के समझ आ गया कि क्यू नेट किस तरह बराबर है, पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज कैसे आते हैं, ठीक है। अगर इसको हम एक एग्जांपल से करें, अगर यूरेनियम, यूरेनियम 232, 38 एंड 92 है और यहाँ पे अल्फा डीके होता है तो ये थैलियम में चेंज होता है 234, 90 और यहाँ पे निकलता है एक हीलियम न्यूक्लियाई और यहाँ पे प्लस हीट एनर्जी। तो देखो यहाँ पे 238 है, यहाँ पर भी 234 प्लस 4 238, यहाँ पर 92 है तो यहाँ पर भी 90 प्लस 2 92 है। तो इसका मतलब यहाँ पर भी चार्ज क्या है, ये कंजर्व है। तो ये सेकंड प्रॉपर्टी है किस चीज का, इलेक्ट्रिक चार्ज का। Now property number 3, quantization of charge. What is mean by quantization? Quantized का मतलब चार्ज मस्ट बी क्वांटाइज्ड या डिस्क्रीट फॉर्म या पैकेट्स फॉर्म, या हम कहते हैं कि ये in the form of finite है, काउंटेबल है, हम काउंट कर सकते हैं। देखो इसमें दो फार्मूले यूज होते हैं, हम मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज मालूम करें अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मालूम है, या मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज गिवन हो और हम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को फाइंड आउट करें। दो ट्रिक्स यहाँ पे अपने साथ नोट करें। नंबर वन, एक तो ये है सिंपल है, Q is equal to N E, ठीक है, N is equal to 1 2 3 4, for example N is equal to 1 आ जाए तो Q का वैल्यू क्या होगा, ये E के बराबर होगा, मतलब 1.6 मल्टीप्लाई बाय 10 पावर माइनस 19 कूलम। मतलब हम लिख सकते हैं कि Q is equal to N into 1.6 multiply by 10 power minus 19 coulomb है। ये आपके पास आगे एक ट्रिक, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को क्या करें, मल्टीप्लाई करें, चाहे वो पावर ऑफ 10 में हो चाहे वो पावर ऑफ 10 में नहीं हो, तो वो पावर ऑफ 10 है या नहीं है इसको हम इन, इन कंसिडर करेंगे। फॉर एग्जांपल 10 पावर 16 इलेक्ट्रॉन, तो एन के जगह हम पुट करेंगे 10 पावर 16। अगर है 5 इलेक्ट्रॉन तो एन के जगह पर हम पुट करेंगे 5 इलेक्ट्रॉन। और दूसरा क्या है, अगर यहाँ पे फॉर एग्जांपल क्यू बराबर है 1 कूलम के, क्यू बराबर है 1 कूलम, ये अक्सर एमसीक्यूज में भी आते हैं। तो अब मालूम करें कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे, तो हम मालूम करें इस फार्मूले से Q is equal to N is equal to Q कितना है 1 कूलम, ये कितना है 1 ई, फिर हम कहते हैं 1 coulomb divide by 1.6 multiply by 10 power minus 19 coulomb, तो सी सी ख़त्म हो जाता है और यहाँ पे आएगा क्या, N is equal to 6.25 multiply by 10 power 18। अब इसके लिए शॉर्टकट क्या है, N, Is equal to capital N into six point two five multiply by ten power eighteen. या इस तरह भी लिख सकते हो कि इसको राउंड अप करें, small n is equal to capital N, और इसको जब हम राउंड अप करें तो ये सिक्स के साथ नज़दीक है या सिक्स सेवन के साथ, तो छः के साथ नज़दीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे six multiply by ten power eighteen. तो ये कैपिटल एन यहाँ पे क्या शो कर रहा है, और इस कैपिटल एन तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज शो करता है। क्या शो करता है? मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज शो करता है। मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज किस तरह शो करता है, देखो यहाँ पे गौर से देखना है। अगर आपसे पूछा जाए कि क्यू का वैल्यू फाइव कूलम है, आप मालूम करें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, तो आप क्या करेंगे, फाइव यहाँ पे पुट करेंगे। देखो five multiply by one point six multiply by ten power minus nineteen, तो ये बहुत लंबी प्रोसेस होगी। अब आसान तरीका क्या है, यहाँ पे पुट करें कि n is equal to five multiply by six multiply by ten power eighteen, तो इससे आएगा thirty multiply by ten power eighteen electron है। समझ बात की, एन की जगह मैंने क्या पुट किया है फाइव। अगर स्मॉल एन आ जाए तो फिर ये वाला ट्रिक यूज़ करना है, अगर कैपिटल एन आ जाए तो फिर ये वाला ट्रिक यूज़ करना है। बेटा ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्लियर होगी बात। Now property number five, number four, like charges repel each other, different charges attract each other, ठीक है। Charge must contain in matter या मास। चार्ज एनी मटेरियल में होगा, चाहे वो सॉलिड हो, चाहे वो लिक्विड हो, चाहे वो क्या हो, जो भी हो, <laughs> जब मैटर हो, मैस हो, ठीक है, तो उसमें चार्ज ज़रूर होगा। क्लियर होगी बात। Now the last property which is important for MCQ, for MCQ, N MCQs नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि एम है तो इससे एन तो नहीं आता पहले, चलो खैर है, गलत हो जाता है इंसान। Charge does not depend on motion, charge motion पे डिपेंड नहीं करता। अगर एक बॉडी स्पीड ऑफ लाइट के साथ भी मोशन करता है तो चार्ज इंक्रीज या डिक्रीज नहीं होता। अगर वो चार्ज चींटी के कदम पर भी चले, मतलब इतनी स्लो चले, तब भी इसके जो चार्ज में है, आ, जब हाँ जी, चार्ज में इंक्रीज या डिक्रीज नहीं आ सकता जब वो मैटर चींटी के कदम पर भी चले। समझिए बात की। तो charge does not depend on motion, charge depend नहीं करता किस चीज पे, मोशन पे। क्लियर होगी बात। नाउ ये तो प्रॉपर्टी से ऑफ चार्ज के यूनिट पढ़ लिया, रिलेशन पढ़ लिए, डायमेंशन पढ़ लिए, प्रॉपर्टीज पढ़ लिए, ठीक है। नाउ यहाँ पर आ जाइए, दो किस्म के चार्जेस होते हैं, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, ठीक है। प्रोटॉन न्यूट्रॉन तो नहीं है, खैर इलेक्ट्रॉन है। प्रोटॉन बना हुआ है up up and down quark से, एमसीक्यू में आए हैं कई दफ़ा, ठीक है। और न्यूट्रॉन बना हुआ है, बना हुआ है down down and up quark, ठीक है। अप क्वार्क पे ये क्या है, plus two by three E. Down quark क्या है, minus one by three E है। मतलब ये है जो प्रोटॉन पे हम कहते हैं कि प्लस वन चार्ज है, तो किस तरह है, proton is equal to up up and down. Up की जगह क्या आ गया, plus two by three, plus two by three, minus one by three. तो इससे क्या करें, थ्री का एलसीएम ले ले, यहाँ पर आ जाएगा plus two plus two minus one, इससे आ जाएगा थ्री डिवाइडेड बाई थ्री, मतलब फोर माइनस वन थ्री आ जाएगा ना, तो थ्री थ्री ख़त्म, यहाँ पर आ गया वन। इस वजह से यहाँ पे हम कहते हैं कि प्रोटॉन पे प्लस वन चार्ज है। Now neutron पे जीरो चार्ज है। न्यूट्रॉन पे क्या है, जीरो चार्ज है। क्यों? क्योंकि न्यूट्रॉन बना हुआ है down down and up quark. Down पे क्या है, माइनस वन बाई थ्री, फिर डाउन पे क्या है, माइनस वन बाई थ्री, और यहाँ पर क्या है, प्लस टू बाई थ्री। तो थ्री का एलसीएम ले ले, यहाँ पे आ जाएगा minus one minus one plus two, तो आ जाएगा क्या, minus two plus two divide by three which is equal to zero. तो न्यूट्रॉन पे क्या है, ये जीरो चार्ज है। ये हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह चैप्टर नंबर ट्वेंटी में, न्यूक्लियर फिजिक्स में, पाम मॉडल इसको कहते हैं हम, ठीक है। क्वार्क्स कैसे कहते हैं, ये कौन से फैमिली के साथ ताल्लुक़ रखता है, ठीक है, लेप्टॉन से ताल्लुक़ रखता है, हेड्रॉन से ताल्लुक़ रखता है, जो भी जो भी ताल्लुक़ रखता है, ये ताल्लुक़ हम डिटेल में पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। तो ये था आप लोगों का फर्स्ट लेक्चर। इसमें जो भी क्वेश्चन है तो वो आप लोग बता सकते हैं मैसेज में, ठीक है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं एक और लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।